सभी साथियों से रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को शेयर कर दें, उसके बाद वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग आज की क्लास होने वाली है और आज की क्लास में आपको मिलने वाला है डीसी जनरेटर से संबंधित ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन, जिस तरह के परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए आज का जो क्वेश्चन है ITI 2nd year वालों के लिए electrician theory का बिल्कुल ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है। और आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है डीसी जनरेटर से संबंधित दूसरे नंबर की वीडियो होने वाली है। यदि आपने पहली वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया है, आप वहां से भी जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 से। पहले वीडियो में मैंने आपको 20 क्वेश्चन बताया था, बहुत सारे लोगों ने वहां पर अच्छे अच्छे कमेंट भी किए थे और अच्छे अच्छे सभी लोग बताए थे, सभी लोग क्वेश्चन का आंसर देते रहे थे। और यहां पर भी मैं आपके लिए लेके आया हूं क्वेश्चन नंबर 21 से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि ITI electrician के लिए बेस्ट है। तो कुछ लोग पहले से ही इसका आंसर देना शुरू कर दिए। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 21 से हम शुरू करते हैं। इसमें क्वेश्चन है, पूछा गया है क्वेश्चन कि आर्क वेल्डिंग के लिए प्रयुक्त डीसी जनरेटर में होना चाहिए वर्धन अभिलक्षण या लंबकोणीय अभिलक्षण या ऋजुकोणीय अभिलक्षण या यहाँ पर दिया गया आपका डोपिंग अभिलक्षण। तीन ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है? चलिए सभी लोगों को इसका आंसर दीजिए। जितने भी लोग लाइव वीडियो देख रहे हैं सबसे रिक्वेस्ट है कि आप हर एक क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास कीजिएगा। यदि आपको नहीं आ रहा है फिर भी आप हर एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए, कोई ऐसा जरूरी नहीं कि आप सही आंसर देंगे। इस तरह आप आंसर देंगे तो आपको यहाँ पर जो भी आपका कॉन्फिडेंस रहेगा बढ़ेगा आंसर देने का और आप परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात डोपिंग अभिलक्षण। क्यों क्यों यहाँ पर सही होता है हमारा ऑप्शन नंबर डी? क्योंकि आर्क वेल्डिंग के लिए जो प्रयुक्त होता है जो जनरेटर, वो आपका डीसी जनरेटर होता है और डीसी जनरेटर में ही आपका डोपिंग अभिलक्षण होना चाहिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर जो डी दिया गया है ये डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर 22 पे। कह रहा है क्वेश्चन, डीसी जनरेटर के लिए मामले में अभी अधिकतम दक्षता के लिए शर्त क्या है? मतलब कि यहाँ पर जो दक्षता होती है, एफिशिएंसी होती है, उसके लिए शर्त क्या है? जैसे कि यहाँ पर दिया गया है वेरिएबल लॉस बराबर वन अपॉन कांस्टेंट लॉस, मतलब प्रत्यावर्ती हानि बराबर वन अपॉन नियत हानि या परिवर्ती हानि अपान नियत हानि या परिवर्ती हानि अपान दो गुणे नियत हानि, या यहाँ पर दिया गया है परिवर्ती हानि बराबर नियत हानि। तो इसमें से आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है? चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए। जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है।
तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, डीसी जनरेटर के मामले में अधिकतम जो दक्षता है वो आपका प्रत्यावर्ती हानि, जिसको हम वेरिएबल लॉस बोलते हैं। तो वेरिएबल लॉस बराबर होता है कांस्टेंट लॉस, मतलब कि प्रत्यावर्ती, सॉरी परिवर्ती हानि बराबर नियत हानि, जो कि ऑप्शन में हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस पे कह रहा है क्वेश्चन, दृष्टिधारी जनित्र में गमनागमन कुंडलन अर्थात लैप वाइंडिंग और तरंग कुंडलन वेव वाइंडिंग के संदर्भ में क्या सही है। जैसे कि ऑप्शन आपका दिया गया है, तरंग कुंडलन का उपयोग अधिक वोल्टता और अधिक धारा वाली मशीन के लिए होता है। बी ऑप्शन दिया गया है गमनागमन कुंडलन में समांतर मार्गों की संख्या सदैव होती है। या सी ऑप्शन दिया गया है कि तरंग कुंडलन में समांतर मार्गों अर्थात पैरेलल पैथ की संख्या सदैव पोलों की संख्या के बराबर होती है। या डी ऑप्शन दिया गया है कि गमनागमन कुंडलन का उपयोग कम वोल्टता और अधिक धारा वाली मशीनों में किया जाता है। तो इसमें से आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, ध्यान से सभी लोग इसका आंसर दीजिए। ऑप्शन मैं आपको दिखा देती हूँ, ये रहा आपका ऑप्शन। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी अर्थात गमनागमन कुंडलन का उपयोग कम वोल्टता और अधिक धारा वाली मशीनों के लिए होता है, क्योंकि दृष्टिधारी जनित्र में जो गमा नागमन जो यहाँ पर कुंडलन है जिसको हम लैप वाइंडिंग कहते हैं, उसका उपयोग कम वोल्टता और अधिक धारा वाली जो मशीनों होता है उसमें मशीनों के लिए किया जाता है, और जो वेव वाइंडिंग होता है उसका प्रयोग उच्च वोल्टता तथा कम धारा के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पर डी दिया गया है, ये हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, दृष्टिधारी जनित्र अर्थात जिसको हम डीसी जनरेटर बोलते हैं, उसमें क्रम विनिमयक का काम क्या है, उसमें काम क्या है, जो कम्यूटेटर होता है जिसको हम क्रम विनिमयक बोलते हैं उसका कार्य क्या होता है। तो दोस्तों इस तरह भी आप जान सकते हैं, जो दृष्टिकारी जनित्र में जो क्रम विनिमयक जिसको हम कम्यूटेटर कहते हैं उसका जो कार्य होता है एसी को डीसी में परिवर्तित करना और डीसी को एसी में परिवर्तित करना, ये आपका कम्यूटेटर जो होता है इसका कार्य होता है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। और ये जो कम्यूटेटर होता है ये कार्बन ब्रशों की सहायता से ही धारा में क्या करता है, संग्रहण, मतलब कि करंट कलेक्शन करता है। तो यहाँ पर इसका कार्य ये भी हो सकता है। तो यहाँ पर चलिए ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा हमारा ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, एसी को डीसी में परिवर्तित करना, अर्थात बी ऑप्शन जो यहाँ पर हमारा दिया गया है ये हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए। दिया है क्वेश्चन कि किसी डीजल जनरेटर सेट में यदि सफ़ेद धुआं दिखाई लाई देता है तो वह सूचित करता है। किसी प्रकार का आपके पास डीजल जनरेटर सेट है, यदि उसमें सफ़ेद धुआं दिखलाई देता है तो आप इससे क्या समझते हैं, अर्थात ये किस चीज़ को सूचित कर रहा है। जैसे कि पहला ऑप्शन दिया गया है दहन कक्ष में पानी है, या बी ऑप्शन दिया गया कि इंजन को ओवरहाल की आवश्यकता है, सी ऑप्शन दिया गया कि पंप में अधिक तेल है, और डी ऑप्शन दिया गया कि दहन सही नहीं है। तो इसमें आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है, चलिए सभी लोग बताइए। जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी क्वेश्चनों का आंसर देते रहिए। और डेली रात आठ बजे मेरी क्लास आती है। जितने भी आईटीआई के स्टूडेंट हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हो या सेकेंड ईयर को, अभी तक फर्स्ट ईयर का नहीं चल रहा है क्लास, जल्दी फर्स्ट ईयर का भी क्लास चलने लगेगा। तो आप सभी लोग सेकेंड ईयर के जो लोग हैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी जो लोग जुड़ पाएँ और इस तरह की क्लास का आनंद ले पाएँ। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात दहन कक्ष में पानी है। मतलब कि किसी डीजल जनरेटर में यदि सफ़ेद धुआं दिखाई देता है तो ये आपको ये सूचित करता है या ये अंकित करता है कि वह दहन कक्ष में पानी होने की सूचना दे रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 पे कह रहा है क्वेश्चन कि डीसी शंट जनरेटर अर्थात डीसी शंट जनरेटर की चुंबकन अभिलक्षणिक वक्र निम्न चीज़ों के बीच संबंध दिखाती है। किस चीज़ों के बीच संबंध दिखाती है? जैसे कि यहाँ पर दे दिया गया ऑप्शन में कि एक्स अक्ष पर उत्पन्न वोल्टता और वाई अक्ष पर क्षेत्र धारा या एक्स अक्ष पर प्रेरित ईएमएफ जिसको हम इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बोलते हैं, और वाई अक्ष पर आर्मेचर धारा, या सी ऑप्शन दिया गया है कि वाई अक्ष पर प्रेरित ईएमएफ और एक्स अक्ष पर आर्मेचर धारा, और डी ऑप्शन दिया गया कि वाई अक्ष पर प्रेरित ईएमएफ और एक्स अक्ष पर क्षेत्र धारा। तो इसमें आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है? चलिए सभी लोग एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये आपका होता है कुछ इस तरह का, ठीक है, ये आपका होता है, ये कोण की तरह होता है, और ये आपका होता है वाई एच, और ये आपका होता है क्या एक्स एच, और ये आपका वो हो जाता है। अब यहाँ पर क्या पूछ रहा है, ईएमएफ के बारे में पूछ रहा है कि जो डीसी शंट में जनरेटर है उसकी चुंबकन जो अभिलक्षण है वक्र वो किन चीज़ों के बीच होती है। तो देखिए एक्स एच पर जो प्रेरित ईएमएफ होता है वो एक्स एच पर ही क्षेत्र धारा होता है, मतलब कि ये जो आपका एक्स एच है ये आपका करंट को यहाँ पर प्रेरित करता है, और वाई एच पर जो ईएमएफ होता है वो एक्स एच पर ही धारा को यहाँ पर एक्स एच पर ही धारा को लेता है। तो यहाँ पर हमारा वाई एच के अंतर्गत यहाँ पर हमारा इस तरह हो जाता है, और इस तरह हमारा इसको पहचाना चाहते हैं तो इस तरह पहचान सकते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर जो कि यहाँ पर दिया गया हमारा डी ऑप्शन नंबर, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 पे कह रहा है क्वेश्चन कि डीजल जनरेटर सेट में उपयोग होने वाले लुब्रिकेट तेलों का सेल नंबर क्या प्रदर्शित करता है। चलिए एक बार सभी लोग इसका आंसर दें, जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं सभी लोग इसका आंसर दें। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, डीजल जनरेटर सेट में उपयोग होने वाला जो लुब्रिकेट होता है, जो तेल होता है, उसका जो सेल नंबर होता है ये आपका सान्यता को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर जो हमारा बी ऑप्शन दिया गया श्यानता, ये हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, श्यानता। क्लियर हो गया दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 28 पे। कह रहा है क्वेश्चन कि जब एक शंट जनित्र अर्थात शंट जनरेटर सामान्यतः दिशा या सामान्य दिशा और सामान्य गति से घूमने पर वोल्टता उत्पन्न नहीं करता तो इसका कारण क्या है? मतलब यहाँ पर रीजन आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन में दे दिया गया है ब्रश संपर्क प्रतिरोध, यहाँ पर दे दिया गया है बी ऑप्शन आर्मेचर प्रतिरोध अधिक है, और सी ऑप्शन दिया गया क्षेत्र प्रतिरोध कम है, और डी ऑप्शन दिया गया पोलो में अवशिष्ट चुंबकत्व और नहीं है। तो यहाँ पर आपको कौन सा ऑप्शन देखने को सही मिल जाता है? चलिए सभी लोग इसका आंसर दें। क्वेश्चन नंबर 28 का सभी लोग आंसर दें। क्वेश्चन और ऑप्शन आपके सामने और कमेंट में सभी लोग इसका आंसर दें। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जब एक शंट जनित्र सामान्य दिशा और सामान्य गति से घूमने पर क्या होता है, इसमें आपने आपका वोल्टेज जो होता है ये उत्पन्न नहीं करता है। क्यों? क्योंकि इसका जो कारण है, इसमें पोलो का जो अवशिष्ट चुंबकत्व नहीं होता, इसी कारण। तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। डी ऑप्शन यहाँ पर हम सही मारेंगे। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 29 पर। कह रहा है क्वेश्चन कि ऑटोमोबाइल की बैटरी को अवशोषित मतलब कि चार्ज करने के लिए कौन सा जनित का उपयोग करता है? ऑटोमोबाइल की बैटरी यदि चार्ज करना है तो हम उस समय कौन से जनित का प्रयोग करेंगे? श्रेणी जनित का या विभेदी कंपाउंड मतलब कि डिफरेंशियल कंपाउंड जनित का, या शंट जनित मतलब शंट जनरेटर का, या लॉग शंट कंपाउंड जनित का। चलिए एक बार सभी लोग इसका आंसर दें। और जितने भी लोग वीडियोज पर लाइक नहीं किए हैं, सबसे रिक्वेस्ट है, यदि आप वीडियो आपको अच्छी लग रही है, क्वेश्चन आपको अच्छा लग रहा है और इस तरह की डेली क्वेश्चन पाना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पर एक लाइक कर दीजिएगा ताकि आपको डेली इस तरह के वीडियोस मिलती रहे। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ऑटोमोबाइल की बैटरी को अवशोषित करने के लिए शंट जनित का प्रयोग किया जाता है, मतलब कि शंट वाला ऑप्शन नंबर हमारा सी दिया गया है, तो ये हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर होगा दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 30 पे। कह रहा है क्वेश्चन कि एक जनरेटर को मोटर द्वारा चलाया जा रहा है, ठीक है, और यह 300 वोल्ट 18.65 एम्पियर लेता है। इसकी दक्षता एफिशिएंसी यदि यहाँ पर 75% है तब मोटर की अश्व शक्ति होगी। बहुत ही यहाँ पर टफ क्वेश्चन थोड़ा सा है, लेकिन आप ध्यान से इसको लगाएंगे तो आप लगा पाएंगे। देखिए मोटर में यहाँ पर कितने दी गई है पावर, तो देखिए यहाँ पर दो भी आप वोल्टता दे दिया गया 300 वोल्ट और आई का मान 18.65 दे दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, और पहले तो P का मान देख लीजिए, P का मान यहाँ पर भी है, ठीक है। तो और हमारा सूत्र क्या होता है, P बराबर वी आई, ठीक है। तो पहले P बराबर वी आई से निकाल देते हैं, V का मान 300 है और आई का मान 18.65 है। तो यहाँ पर गुणा कीजिए फटाफट, आप क्या करेंगे 300 ती सॉरी तीन हज़ार हो गया, यह तीन सौ रहेगा, इसको तीन सौ कर देते हैं। तीन सौ गुणे अट्ठारह दशमलव छः पाँच एम्पियर, ठीक है। तो ये हम इसमें गुणा करेंगे, इसमें जब गुणा करेंगे आप तो कितना निकल के आएगा, सभी लोग एक बार गुणा कीजिए। तो अट्ठारह जीरो अट्ठारह जीरो, तो ये आपका आ जाएगा पाँच नौ पाँच पाँच, मतलब कि पचपन सौ पंचानवे, पचपन सौ पंचानवे क्या आएगा, वाट आएगा, ये आपका वाट आ गया। और यहाँ पर पूछ कर हमसे कि मोटर की, ठीक है, मोटर की ये आपका दस्ता के बारे में पूछ रहा है, तो हम क्या करेंगे, देखिए इसके लिए हम सूत्र का एक प्रयोग करते हैं जो कि मोटर का आपका होता है दस्ता के लिए आउटपुट, आउटपुट पावर, ठीक है, output power upon input power. तो आउटपुट पावर हमको नहीं मालूम है और यहाँ पर हमको दस्ता मालूम है पचहत्तर परसेंट, तो हम दस्ता यहाँ पर देखिए आउटपुट हमको नहीं मालूम है तो आउटपुट को हम बाहर निकालेंगे। तो आउटपुट बराबर क्या हो जाएगा, आउटपुट बराबर पचपन सौ पंचानवे गुणे यहाँ पर हमारा कितना आया था अभी पचहत्तर आया, ठीक है, कितना परसेंट दिया गया तो ये हमारा पचहत्तर प्रतिशत दिया गया है, तो गुणे यहाँ पर हम पचहत्तर प्रतिशत कर लेंगे। तो पचपन सौ पंचानवे गुणे पचहत्तर, तो सभी लोग इसका गुणा कीजिए, तो ये हमारा कितना आ जाता है, इसको जब आप गुणा करेंगे तो ये आपका दशमलव में जाएगा, ये आपका सात दशमलव पाँच है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा कितना, आ, ये तो पच्चीस हो जाएगा, ये पच्चीस दशमलव आगे दो अंक पे, तो ये आपका इकतालीस सौ छियानवे, मतलब इकतालीस सौ छियानवे दशमलव दो पाँच आएगा। अब दोस्तों देखिए आप सभी को मालूम है एक वाट बराबर क्या होता है, तो एक वा-, वाट बराबर होता है सात सौ छियालीस हॉर्स पावर, ठीक है। तो आप एक वाट बराबर क्या लिख सकते हैं, एक सौ, सात सौ छियालीस हॉर्स पावर लिख सकते हैं। तो आपको इतना का निकालना है, तो इसमें आप क्या करेंगे, भाग देंगे, तो इकतालीस सौ छियानवे दशमलव दो पाँच बटे क्या करेंगे, सात सौ छियालीस कर देंगे। तो सभी लोग कीजिए इकतालीस छियानवे दशमलव दो पाँच अपान सात सौ छियालीस हॉर्स पावर, इसको गुणा के भाग दीजिए, सभी लोग भाग दीजिए, इसमें देखिए कितना आता है, तो ये आपका आ जाता है कितना, पाँच दो छः दशमलव पाँच, मतलब कि पाँच दशमलव छः, ठीक है, पाँच दशमलव छः दो पाँच आएगा। क्योंकि हम इसको सात दशमलव पाँच भी यहाँ पर करेक्ट मारेंगे क्योंकि ये आपका नज़दीकी है और आसपास भी कह सकते हैं कि इस अंक के आसपास ही है। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर इकतीस पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि दृष्टिधारी जनित अर्थात डीसी जनरेटर में कुंडली दर अर्थात कॉइल स्पैन पोल पिच के बराबर करने के लिए कुंडली का पिछली, पिछला पिच अर्थात पिक पिच किसके बराबर होना चाहिए, प्रति पोल क्रम विनयक वार के, या यहाँ पर ऑप्शन आपको दिया गया है, देख सकते हैं आर्मेचर समांतर मार्ग के, या कुंडलन अवयव के, या डी ऑप्शन दिया गया आर्मेचर चालक प्रति मार्ग के। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए।
तो यहाँ पर हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए ही बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात प्रति पोल क्रम बेनेक बार के। क्यों? क्योंकि दृष्टि धारा जनित्र में कुंडली जो होती है दूरी पोल पीच बराबर करने के लिए कुंडली का जो पिछला पीच होता है उसको प्रति पोल क्रम बेनेक बार के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ए ऑप्शन जो दिया गया है ये ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि चित्र ए में ए और बी एंड डीसी जनरेटर के किस भाग को प्रदर्शित करते हैं। ये आपका ए है और यहाँ पर बी है। तो ये पूछ रहा है कि ये डीसी जनरेटर है, ठीक है, और इसमें पूछ रहा है जिस चीज़ को ये इंगित कर रहा है तो ये इसमें किस चीज़ को ये आपको दर्शा रहा है। तो आप सभी को दिख रहा है ये आपका जो है स्टेटर और इंटरपोल को, इंटरपोल जो है उसको प्रदर्शित कर रहा है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन में कौन सा दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी दिया गया है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। सॉरी दोस्तों, इंटरपोल और मुख्य पोल यहाँ पर सी दिया गया, ठीक है, ये आपका दिया गया इंटरपोल और मुख्य पोल, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस पे। कह रहा है क्वेश्चन सामान्य लाइटिंग एवं पावर सप्लाई के लिए प्रयोग में लाए जाने वाला जनरेटर कौन सा है? डीसी शंट जनरेटर या सीरीज जनरेटर या कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर या डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर, कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है? चलिए एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, डीसी शंट जनरेटर। क्यों? क्योंकि सामान्य लाइटिंग और पावर सप्लाई के लिए प्रयोग में जो लाए जाने वाला जो जनरेटर होता है वो आपका डीसी शंट जनरेटर ही होता है। और डीसी सीरीज जनरेटर का जो उपयोग होता है ये अति दूरस्थ सप्लाई के लिए किया जाता है। और कम्युलेटिव कंपाउंड का जो उपयोग होता है वो निकट दूरी के लिए शंट जनरेटर के लिए स्थान पर किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर चौंतीस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि यदि किसी जनरेटर से बाहरी धारा का मान 10 एम्पियर है और इंटरपोल प्रतिरोध 10 ओम है तो उससे उसमें फील्ड वाइंडिंग कॉपर हानि क्या होगी? 100 वाट या 1000 वाट या 1 वाट या 10 वाट। चलिए सभी लोग बताइए। चलिए कुछ लोग कह रहे हैं सॉल्व करने के लिए, इसको सॉल्व कर देते हैं हम। यहाँ पर दोस्तों देखिए आपका क्या, देखिए यदि किसी जनरेटर की बाहरी धारा का मान, धारा का मान मतलब कि आई का मान कितना दिया गया 10 एम्पियर, और यहाँ पर पूछ रहा है इंटरपोल प्रतिरोध 10 ओम है, मतलब कि आर का मान कितना दे दिया गया 10 ओम। तो आप सभी को सूत्र मालूम है कॉपर हानि का सूत्र क्या होता है, मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। कॉपर हानि का सूत्र होता है आई स्क्वायर आर होता है, मतलब कि कॉपर हानि बराबर आई स्क्वायर आर. तो आई का मान हमारा कितना दिया गया है, तो आई का मान यहाँ पर 10 दिया गया है, तो 10 का स्क्वायर हो जाएगा गुणे आर, ठीक है। तो आप करेंगे 10 का स्क्वायर गुणे आर तो कितना आ जाएगा 1000 आ जाएगा। ऑप्शन में क्या दिया गया हमारा, तो ऑप्शन में हमारा 1000 वाट जो दिया गया ऑप्शन नंबर बी दिया गया है।
क्लियर हो गया, ये हमारा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, अगर जनरेटर का बचा हुआ चुंबकत्व खत्म हो जाता है तो वाइंडिंग को बदल देना चाहिए, या जनरेटर का 10 परसेंट डीसी सप्लाई बैटरी को देना चाहिए, या कनेक्शन की जांच करके सुधार करना चाहिए, या डी ऑप्शन दिया गया कि आर्मेचर की घूर्णन दिशा बदल देनी चाहिए। कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है इस क्वेश्चन में? चलिए सभी लोग बताइए, ऑप्शन आपके बिल्कुल सामने है, एक बार सभी लोग इसका आंसर बता सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यदि जनरेटर का बचा हुआ चुंबकत्व खत्म हो जाता है तो जनरेटर का 10 परसेंट डीसी सप्लाई बैटरी में देना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। कुछ लोग इसका आंसर नहीं दे रहे थे, लगता है टफ उनको लग रहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 36 पे कह रहा है क्वेश्चन कि कम्यूटेटर पर की जाने वाली वाइंडिंग खाली स्थान होती है, लैप वाइंडिंग या वेव वाइंडिंग, या लैप और वेव वाइंडिंग दोनों, या न ही लैप और न ही वेव वाइंडिंग। कम्यूटेटर पर कौन सी वाइंडिंग की जाती है, इस तरह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो सभी लोग बताइए। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कम्यूटेटर पर की जाने वाली जो वाइंडिंग होती है वो लैप और वेव वाइंडिंग होती है। और इन दोनों वाइंडिंग के बारे में मैंने आपको बताया था कि लैप वाइंडिंग आर्मेचर के लिए ए बराबर पी होता है और वेव वाउंड आर्मेचर के लिए ए बराबर दो होता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। लैप और वेव वाइंडिंग दोनों का प्रयोग होता है कहाँ पर, कम्यूटेटर पर वाइंडिंग के रूप में। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, डीसी पार्श्व पथ जनित्र की क्रांतिक चाल व चाल होती है जिसे चाल के नीचे क्या होता है। ऑप्शन देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या पूछ रहा है। चलिए ऑप्शन देख लीजिए, यहाँ पर दिया गया कि जनित वोल्टेज बनाने में असफल रहता है, या जनित वोल्टेज बनाता है, या जनित्र भार नहीं ले सकता, या जनित्र भार ले सकता है। कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है? तो देखिए दोस्तों, पार्श्व परिपथ जनित्र की क्रांतिक चाल वो चाल होती है जिस चाल के नीचे जनित्र वोल्टेज में क्या करता है, वोल्टेज बनाने में असफल रहता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ए ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर अड़तीस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि एक छह ध्रुव वाले लैप वाउंड डीसी जनित्र में 600 चालक है, प्रति चालक प्रेरित ईएमएफ, ईएमएफ का पूरा नाम क्या होता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है। आगे पूछा गया पाँच वोल्ट है, यह जनित्र कितना ईएमएफ उत्पन्न करेगा।
इसको तो लगाना पड़ेगा, सभी लोग लगाएंगे या मैं ही खुद लगा देता हूँ। चलिए सभी लोग देखिए, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर क्या दिया गया है, पोलो की संख्या क्या दी गई, छः दिया गया। डीसी जनित्र में 600 चालक है, चालक है मतलब कि यहाँ पर पहले इसको ध्यान रखिए, उसके बाद चालकों की संख्या कितना दिया गया, 600 दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर पूछा रहा है प्रति चालक प्रेरित ईएमएफ कितना दिया गया, 5 वोल्ट दिया गया है। क्योंकि दोस्तों चालकों की संख्या 600 है, यहाँ पर प्रति चालक प्रति यहाँ पर 5 वोल्ट है और ये बराबर पी होता है, आप सभी को मालूम है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर पी का मान हमारा 6 दिया गया, मतलब कि पोलो की संख्या 6 दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, इसमें पूछ क्या रहा है कि ईएमएफ उत्पन्न करेगा, मतलब कितना ईएमएफ उत्पन्न करेगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, 600 में जो हमारा दिया गया है यहाँ पर वोल्ट जो कि देख सकते हैं ईएमएफ 5 वोल्ट, तो इसमें हम 5 से गुणा कर देंगे और कितना आ जाएगा, पाँच छः के तीस, मतलब कि 3000। यही हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में देख लीजिए कौन सा हमारा दिया गया है। तो यहाँ पर 3000 वोल्ट हमारा कोई नहीं दिया गया है, लेकिन ये इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि इनमें से कोई नहीं, क्योंकि 3000 इसमें कोई नहीं दिया गया है और 3000 हमारा आंसर आ रहा है, तो हम यहाँ पर इनमें से कोई नहीं मारेंगे, ऑप्शन है डी। लेकिन आप क्वेश्चन को ध्यान से लगा लीजिएगा और इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो आप परीक्षा में आसानी से इसका आंसर दे पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतालीस पे। कह रहा है क्वेश्चन की डीसी जनित्र के आर्मेचर प्रतिक्रिया को सुधारने के लिए ब्रशेज को आर्मेचर की घूर्णन गति घूर्णन की दिशा में अग्र लीड प्रदान की जाती है, या आर्मेचर के घूर्णन की दिशा में पश्च लीड प्रदान की जाती है, या छेड़ा नहीं जा सकता, या इनमें से कोई नहीं। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन आपके सामने है और आंसर भी आपके सामने है, बस आपको कमेंट में बताना है। तो देखिए दोस्तों, डीसी जनित्र के आर्मेचर प्रतिक्रिया को सुधारने के लिए जो ब्रशेस होते हैं उसको आर्मेचर के घूर्णन की दिशा में अग्रलीड प्रदान की जाती है और डीसी जनित्र में कार्बन के जो ब्रश होते हैं इसी का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर जो ए दिया गया है हमारा, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है कि आर्मेचर की घूर्णन की दिशा में अग्रलीड प्रदान की जाती है, तो इसलिए हम ए ऑप्शन करेक्ट मारेंगे। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 40 पे, और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो सभी लोग जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं वीडियो, अभी तक वीडियो पर लाइक नहीं किए हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पर लाइक कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दे ताकि हमको भी लाभ मिले और आप सभी को इस तरह के क्वेश्चन का, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन का डेली आपको लाभ मिलता रहे। क्वेश्चन नंबर 40 है कि वह डीसी जनरेटर इनमें से कौन सा है जो पूर्ण भार पर शून्य वोल्टता नियमन उपलब्ध करा सकता है, सीरीज, शंट या योगात्मक या मिश्र या विभेदी मिश्र।
सभी लोग बताइए, थोड़ा सा ये इजी क्वेश्चन है, बस आपको पकड़ बनानी है। आप डेली इस तरह की क्लास करते हैं तो आप आसानी से इसका आंसर दे पाएंगे। और मैं दोस्तों बता देना चाहता हूं, जो लोग लेट में जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप डेली आठ बजे से मेरी क्लास चलती है, तो आप क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो डेली रात आठ बजे सत्या एक्सलेंट यूट्यूब चैनल पे क्लास चलती है, सभी लोग ज्वाइन हो पाइए, ठीक है। और सभी को यहाँ पर आंसर देने का मात्र पाँच सेकंड का ही मौका दिया जाता है। देखिए इसका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, अर्थात योगात्मक मिश्र। क्यों? क्योंकि योगात्मक जो मिश्र है ये डीसी जनरेटर पूर्ण भार पर ही शून्य वोल्टता नियमन का उपलब्ध करा सकता है। और इसका जो योगात्मक जो मिश्र होता है ये डीसी जनरेटर में ही प्रयोग होता है और एसी मशीनों को चलाने के लिए ही इसका प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही क्वेश्चन कवर किए गए थे। उम्मीद है आपको क्वेश्चन पसंद आए होंगे। पसंद आए होंगे तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और भी स्टूडेंट के पास इस तरह की जानकारी पहुँच पाए।